सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे जो पैसे 400 और 500 के मद में अभी हाल फिलहाल में आप सबके खातों में आए थे, उनमें बहुत सी बहनें रह गई थी जिनका नहीं आया था। उन बहनों को अवगत कराना चाहूंगा कि आप देख सकती हैं कल 24 मार्च को 400 रुपया ये वाला बहन के खाते में आया है। और ये बीनू दुबे बहन हैं, उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले से आती हैं। इनके अलावा एक बहन है सरिता यादव, गोरखपुर जिले से आती हैं। उन्होंने कल अवगत कराया कि भैया जी मेरे खाते में जो है यहाँ पर 500 जो 22 तारीख को ये पैसा जो है आ, पहुंचा है। तो 22 तारीख को, और इनका जिला है गोरखपुर, बटन इनका ब्लॉक है, सरिता यादव आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं। तो आप देख रहे हैं कितना लेट पैसा पहुंच रहा है, लेकिन पहुंच धीरे धीरे सब जगह बहनों का रहा है। ऐसे में उन पैसों को लेकर के परेशान मत होना जिनका भी 500 या 400 के मद में अगर अभी तक ना आया हो तो आगे भी आ जाएगा, क्योंकि इतना लेट आप समझ रहे हैं कि दस दस पंद्रह पंद्रह दिन के अंतराल में वो पहुंच रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि संचालनालय महिला बाल विकास विभाग मध्य प्रदेश की तरफ से 24 तारीख को एक ये लेटर डॉक्टर रामराव भोसले आयुक्त महिला बाल विकास मध्य प्रदेश से एक लेटर जारी किया गया है, जो कि कलेक्टर जितने भी हैं मध्य प्रदेश में सभी लोगों को ये संचालनालय से लेटर दिया गया है। और पोषण पखवाड़ा जो चल रहा है इसी का आयोजन स्थगित करने के संबंध में है। तो जैसा कि आप सब बहनें जानती ही हैं कि मध्य प्रदेश में आंगनबाड़ी बहनें, सुपरवाइजर बहनें और सीडीपीओ सभी का संयुक्त मोर्चा के रूप में धरना चल रहा है, जिसके चलते मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पर आप देख सकते हैं कि अभी पोषण पखवाड़ा मध्य प्रदेश में सरकार को स्थगित करना पड़ा है। संदर्भित पत्र के माध्यम से प्रदेश में दिनांक 20 मार्च से 3 अप्रैल तक पोषण पखवाड़ा आयोजित किए जाने के निर्देश दिए गए थे। क्षेत्रीय अमले, बाल विकास परियोजना अधिकारी, पर्यवेक्षक और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता इनके द्वारा अनिश्चितकालीन अवकाश पर प्रस्थान किए जाने से संदर्भित पत्र द्वारा निर्देशित पोषण पखवाड़ा का आयोजन स्थगित किया जा रहा है। आयोजन संबंधी आगामी तिथि पृथक से अवगत कराया जाएगा। तो आप देख सकते हैं एमपी में बहनों के संयुक्त मोर्चा के धरने के चलते पोषण पखवाड़े का संचालन स्थगित कर दिया है। अब ये आगे जब मनाया जाएगा तो अलग से तिथियां फिर आएंगी। ऐसे में समझ सकते हो कि आंगनबाड़ी बहनें कितना काम करती हैं, रात दिन जिम्मेदारी भरा काम करती हैं और फिर भी उनकी मांगों को अनदेखा किया जाता है।
और उत्तर प्रदेश में भी सेम सिचुएशन है, आप देख रहे हैं आंगनबाड़ी बहनें यहाँ भी बहुत काम करती हैं, अभी काम करेंगी, अगले महीने का इंतजाम पहले से आ गया, अगले तीन तीन महीनों का भी इंतजाम पहले से आ गया। तो आप देख रहे हैं ये तरह से काम लिया जा रहा है और कार्यकर्ता बहनें इसके लिए काफी परेशान रहती हैं, लेकिन उनके मानदेय के प्रति सरकार बिल्कुल भी अपनी जिम्मेदारियां नहीं निभा पा रही है। वहीं आपको आगे ले चलते हैं, प्रेमलता बहन है, झाबुआ से आती हैं, उन्होंने एक ये जानकारी ऑल इंडिया को भेजी थी। वहीं दूसरी तरफ आपको बताना चाहेंगे, मध्य प्रदेश आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिका संघ जो कि भारत भारतीय मजदूर संघ से जुड़ा हुआ है, इनका भी एक लेटर आया है और इन्होंने अपने लेटर में क्या कहा है जरा सुनिएगा। इन्होंने 24 तारीख को कल एक ये लेटर संचालक यानी जो है संचालक महोदय जो संचालनालय महिला बाल विकास विभाग को भेजा है और इसमें आप देख सकते हो मध्य प्रदेश आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिका संघ जो कि भारतीय मजदूर संघ से संबद्ध है। अब इन्होंने लिखा कि आंदोलन में सम्मिलित ना होने के संबंध में, यानी अब इन्होंने साफ साफ कहा है कि हम आंदोलन में शामिल नहीं है, इसका सफाई निदेशालय को उन्होंने अपना ये भेजा है। और इसमें लिखा है विषय अंतर्गत निवेदन है कि मध्य प्रदेश आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका संघ संबद्ध भारतीय मजदूर संघ संयुक्त मोर्चा परियोजना अधिकारी एवं पर्यवेक्षक महिला बाल विकास के साथ में समर्थन में हम नहीं हैं, ना ही किसी भी प्रकार के आंदोलन में हैं। ऐसा भारतीय मजदूर संघ से जुड़ा हुआ ये जो आंदोलन जो यूनियन है मध्य प्रदेश आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिका संघ, उन्होंने अपना ये बात कहा है। आगे उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका संघ की पूरे प्रदेश में किसी भी जिला इकाई के द्वारा संयुक्त मोर्चा का समर्थन नहीं किया गया है। हमारी यूनियन के प्रतिनिधि मंडल की बात माननीय मुख्यमंत्री जी से हो गई है और हम जल्द ही राजधानी भोपाल में एक सम्मेलन आयोजित करेंगे जिसमें माननीय मुख्यमंत्री जी हमारी मांगों को पूरा करेंगे। इसीलिए हमारे संगठन की ओर से आपके समक्ष सूचना प्रेषित की जा रही है, परंतु विभाग के परियोजना अधिकारी और पर्यवेक्षक हमारी बहनों पर अपने पद का लाभ उठा करके जबरन आंदोलन में बुला रहे हैं। सभी जिलों में बहनों को फोन लगा करके धमकाया जा रहा है। कृपया इस स्थिति को संज्ञान में लेते हुए अग्रिम कार्रवाई करने की कृपा करें। विषय आपके संज्ञान में लाने हेतु आपकी ओर सादर प्रेषित है। तो आप देख सकते हैं ये कि ये लेटर दिया गया भगवती प्रदेश कार्यालय मंत्री सीता विश्वकर्मा, प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य रानी मालवी और मध्य प्रदेश आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका संघ संबद्ध भारतीय मजदूर संघ से एक ये प्रतिलिपियां सौंपी गई हैं निदेशालय को। तो आप देख रहे हैं, और नीलम बहन भोपाल से जिन्होंने ऑल इंडिया को जानकारी भेजी है। तो ऐसे में आप देख सकते हो एक तो संयुक्त मोर्चा धरने पर है, किस लिए है? आंगनबाड़ी बहनों की मांगों को पूरा कराने के लिए।
ये लोग धरने पर भी नहीं है और मुख्यमंत्री से इनका कहना इनकी मुलाकात हो गई। ऊपर से इनका ये भी कहना कि जो धरने पर हैं संयुक्त मोर्चा वाले और वो अधिकारी लोग धमका रहे हैं धरने पर आने के लिए। बताओ, ऐसा सब कुछ यहां पर इन्होंने बोला है। क्यों बोला है, आपको क्या लगता है, कमेंट में आप बता सकते हैं। इस बारे में जो भी आप सबको कहना है कमेंट में अपनी अपनी राय जरूर देना। वहीं पर दूसरी तरफ आप सब जानते हैं, बिना लड़े बिना मैदान में आए कभी जीत हासिल नहीं होती, और अभी तो बहनें लड़ ही रही हैं तो उनका सहयोग करना चाहिए तो मानदेय बढ़ेगा, या फिर धरना खत्म करने की साजिशें की जाएं तो फिर मानदेय बढ़ जाएगा। तो सोचिए जरा इस तरह से। और अभी हाल ही में आंगनबाड़ी बहनों का जब पैसा छह छह दिन का कटा था तो किसकी बदौलत कटा था, कौन तब धरना कर रहा था, किसने पैसा कटवाया था, इस बारे में किसी के पास जवाब हो तो कमेंट में बताइएगा, ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो पाए। लोग बहनें भी तो जाने किसने पैसा कटवाया, कब पैसा कटा, किसके धरने के चलते कटा, और आज उनके चलने से मानदेय बढ़ेगा, अगले महीने सम्मेलन होगा। तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो कि मध्य प्रदेश में सवाल पर सवाल खड़े कर रही हैं और ऐसे में ये चीजें देखने को मिल रही हैं। वहीं आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश में बहनों की धरने की बदौलत सरकार को पोषण पखवाड़े का आयोजन भी स्थगित करना पड़ रहा है। आगे ले चलते हैं। कार्यालय खंड शिक्षा अधिकारी रुद्रपुर देवरिया से 23 तारीख को एक लेटर आया। उत्तर प्रदेश की बहनों, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के कार्यालय के पत्र संख्या दिया है 23 मार्च 2023 का, जिसके निर्देश के क्रम में हमारा आंगन हमारे बच्चे जो उत्सव है वो 25 तारीख को आज मनाया जाएगा। और आपको बता दें कि 10 बजे से होगा, देवरिया में स्थित टाउन हॉल के ऑडिट जो है ऑडिटोरियम में स्थित होगा होना है, और वहीं पर आप लोगों को जो है ये कार्यक्रम देखने को मिलेगा। वह इसमें आंगनबाड़ी बहनें, शिक्षक, सुपरवाइजर ये सभी लोग प्रतिभाग करेंगे और संकुल नोडल वाले अधिकारी भी होंगे, जिनमें आप देख भी सकते हैं पदनाम वगैरह सब दे दिए गए हैं और विद्यालय आंगनबाड़ी के न्याय पंचायत विभाग इन सबके नाम दिए हैं, मोबाइल नंबर दिए हैं, जो भी कार्यकर्ताएं हैं, सुपरवाइजर हैं, पूरा सबका डेटा दे दिया गया, सबको वहां उपस्थित होना है। वहीं पर आगे पूनम जायसवाल बहन देवरिया से आती हैं, जिन्होंने एक ये जानकारी ऑल इंडिया को भेजी है। दूसरी तरफ आप सब बहनों को कहना चाहेंगे, सरोज शर्मा बहन है, गाजियाबाद से आती हैं। जैसे इनकी समस्या है वैसे ही आप में से बहुत से भाई बहनों की समस्या हो सकती है। यानी जब भी ये बाल पिटारा ऐप में लॉगिन कर रही हैं तो लॉगिन नहीं हो रहा है, उसमें तरह तरह की एरर आ रही है और काफी बहनों को ये जानकारी नहीं है कि लॉगिन क्या करना है उसमें। उसमें आपको हम बता दें, जिनका कुछ समझ में नहीं आता वो सबसे पहले तो अनइंस्टॉल कर दें, जिनका चल रहा है वो अपना चलाएं, जिनका नहीं चल रहा है मैं उनके लिए बोल रहा हूं अनइंस्टॉल कर दें, फिर दोबारा से इंस्टॉल करें। उसमें स्टार्टिंग में आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, एक यहां पर एक होगा, दूसरा ये होगा, तीसरा यहां पर होगा और चौथा यहां पर होगा। तो जो यहां पर होगा दूसरा वाला, इस दूसरे वाले में लिखा होगा जो है बच्चों का डेटाबेस और मूल्यांकन, बच्चों का डेटाबेस एवं या और मूल्यांकन, यही लिखा होगा। तो डेटाबेस मूल्यांकन वाला जो है दूसरा नंबर का, उसको आप टच करेंगी, उसमें जाएंगी, फिर अपना वहां पर आईडी और पासवर्ड जो आपको मिला होगा ऊपर से, तो उसको डाल करके लॉगिन करेंगी, फिर आपका वो खुलेगा और उसमें जाकर के आपको तीन से छह साल के बच्चों का फीडिंग करना है, ठीक है, रजिस्ट्रेशन करना है। अब चलते हैं आगे। सुमन बहन है, भिंड जिले से आती हैं, इन्होंने भी अपने वहां से कुछ जानकारियां भेजी हैं। लिखा है कोई भी बहन किसी भी ड्यूटी में नहीं जाएंगी, चाहे नगर पालिका बुलाए या जनपद पंचायत बुलाए, किसी के आदेश को नहीं मानना है, हम हड़ताल पर हैं, हमारी मांगे पूरी नहीं होंगी तब तक कोई काम नहीं करेंगे। कमलेश शर्मा। तो देखिएगा, जब कोई बहनें धरना करती हैं एमपी में, एमपी हो या यूपी हो, कहीं पर भी हो, तो कुछ यूनियन जो कहते हैं वो लड़ते हैं, बाकी जो खिलाफ में है वो फिर तब जो जब वो लड़ते हैं तो वो उनके खिलाफ रहते हैं, और फिर जब वो बाद में वो लड़ते हैं तो वो वाले खिलाफ रहते हैं। इन्हीं पॉलिसी के चलते आंगनबाड़ी बहनों का जीवन में कभी भला नहीं हो पाया और ऐसे ही समय पर समय बहनों का बीतता चला जा रहा है, कभी भी उनको कुछ नहीं मिलता। और अगर ये अच्छे तरीके से सब एक साथ लड़ लें एक मंच पर तो बहुत कुछ हो जाए। अभी जो लड़ाई हो रही है एमपी में, संयुक्त मोर्चा के बैनर तले हो रही है। जाहिर सी बात है इसमें कुछ यूनियन अपना फ्यूचर अगर तलाशें तो उनको लगेगा कि सब तो इसमें जुड़ गई, सब चली गई, अब हम लोगों का क्या होगा, तो उनके खलबली तो मची ही रहेगी। अब आंगनबाड़ी सुपरवाइजर, सीडीपीओ जब तीनों संघ एक साथ हैं तो ज्यादा पावर में है, या अकेले आंगनबाड़ी एक मान लीजिए कोई यूनियन ले लो उससे जुड़ी हुई रहेंगी तब पावर में रहेंगी, जिसके साथ पचहत्तरों यूनियन रहेंगे। तो खुद सोचिए जरा, जो हो रहा है वो अपने आप में जो है यहाँ पर गलत हो रहा है, और यही तब पॉलिसी के चलते ही धरने कमजोर किए जाते हैं। इसमें सरकार की चाहे वो समझो या अपने ही लोगों की, जैसे आप देखते हैं कि विभीषण जो कहे जाते हैं वैसे ही सिस्टम यहां पर भी चल रहा है। 25 मार्च जिला स्तर पर आज मानव श्रृंखला बना करके ड्रेस कोड महिलाओं के लिए लाल कलर साड़ी अथवा सूट एवं पुरुषों को सफेद शर्ट काला पैंट। 25 मार्च को ही भोपाल में आसपास के प्रोजेक्ट से कम से कम 2000 लोगों के साथ रैली एवं मानव श्रृंखला बनाना है। 27 मार्च को सभी जिले में विशाल रैली का आयोजन करना है, जिसमें हाथ जो है यहाँ पर ठेला पर दान पेटी लेकर के चलना है, रैली में थाली घंटा बजाना है तथा तख्तियां लेकर के चलना है। 28 मार्च को सभी जिले में प्रीमियम लोकेशन पर शाम को 7 बजे कैंडल मार्च करना है। इसके अतिरिक्त हमारी मुख्य मांगे जैसे कि ग्रेड पे प्रमोशन, संविदा नियमितीकरण और ये जो मर्ज हो जाए सेंटर मिनी वाले मेन में, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका को न्यूनतम वेतनमान, सेवानिवृत्त होने पर, सेवारत होने पर या मृत्यु होने पर सहायता राशि, अनुकंपा राशि, अनुकंपा की नीति यानी उसका लाभ मिले, पर्यवेक्षक पर परीक्षा से प्रमोशन बढ़ाने आदि पर शॉर्ट वीडियो एवं नुक्कड़ नाटक के भी प्लान किए जाएंगे और ये सब चीजें वहां पर देखने को मिलेंगी। तो पूरा विधिवत कार्यक्रम के तौर पर बहनें संयुक्त मोर्चा के तहत सब कार्यक्रम कर रही हैं और उम्मीद है ऐसे ही इनका चलता रहेगा तो जीत उनको जरूर मिलेगी। वहीं अगर छलावों में आ गई, धरने को खत्म कर दिया, बहकावे में आ गई, जैसे अनावश्यक दबाव बनाए जा रहे हैं अपने ही लोगों के चलते, तो ऐसे में फिर दिक्कतें जरूर आएंगी। इसके साथ ही भोपाल में जो है यहाँ पर पचास हजार लोगों के साथ जंबो प्रदर्शन के कार्यक्रम के लिए भी अनुमति ली जा रही है। पचास हजार की संख्या में अगर बहनें वहां पहुंच गई तो ये भी एक रिकॉर्ड जो है हो जाएगा एमपी में एक साथ धरने का, ये समझ लेना। और इतनी बड़ी ताकत से अच्छे अच्छे लोग वहां पर फिर जो है डरना भी स्टार्ट करेंगे, चाहे वो हमारे आधार पर रोटियां सेक रहे हो, यूनियन ही क्यों ना हो या फिर सरकारी क्यों ना हो, उनको भी वोट बैंक दिखेगा और फिर वो वार्ता के लिए बुलाएंगे। और अगर संयुक्त मोर्चा को वार्ता के लिए बुलाएंगे तो समझना कुछ ना कुछ तब अच्छा होगा, क्योंकि जो प्रदर्शन कर रहा है इतना अच्छे तरीके से, अगर कोई वाकई में चाहे कि आंगनबाड़ी बहनों का भला हो जाए तो वो प्रदर्शन करने वालों का साथ देगा, ना कि सरकार से चुपके चुपके मिलेगा, सरकार को कान भरेगा कि फलाने वहां पर धमका रहे हैं फोन करके बहनों को धरने में आने के लिए, ऐसे कहेगा। सोचिए जरा, अरे आंगनबाड़ी बहनों को अगर धरने में बुलाया जाएगा तो वो अपने लिए ही तो लड़ेंगी, अपने मानदेय के लिए ही तो आएंगी। अब ये सब चीजें चलती हैं। यही होता है, श्रेय लेने के लिए लोग दौड़ते हैं कि अगर कोई बढ़ोतरी हो भी तो हमारी बदौलत हो जाए। मुख्यमंत्री जी अगर मुंह से एक शब्द भी निकालें तो वो हमारे लिए निकालें, हमारे ही मंच से निकालें। बस इसी के चक्कर में कभी कुछ नहीं होता। सब अपनी अपनी ओर खींचते हैं और अपना अपना जाकर के जल्दी जल्दी मीटिंग के चक्कर में लगे रहते हैं और प्रशासन सरकार इसका भरपूर फायदा उठाता है। आंगनबाड़ी बहनों को यह नुकसान झेलना पड़ता है और इसीलिए यहां पर ये चीजें देखने को मिलती हैं कि जो भी हो जाए हमारे मंच से हो जाए, चलो हम ही पहले मिल लेते हैं, बुलाएं या ना बुलाएं कोई फर्क नहीं पड़ता, हम ही चलो मिलते हैं, हमारे यहाँ आए, हम ही पूरा सम्मेलन करें, हमारा ही नाम चमके कि हमने मानदेय बढ़वा लिया। बस इसी के चक्कर में सब लड़ रहे हैं और कुछ नहीं यहाँ पर है। आंगनबाड़ी बहनों के लिए अगर लड़ना होता सबको तो फिर वो क्या करते, वो तो कोई भी लड़ रहा होता उसके साथ खड़े होते, लेकिन नहीं, वो अब खुद लड़ेंगे तभी लड़ेंगे, संख्या बल भले ही ना हो। और यहां पर तीस दिन का धरना का जो है भी प्लान आगे के लिए भोपाल में बनाने की तैयारी हो रही है और इसके लिए भी अनुमति। इसके अलावा किसी का कोई सुझाव हो तो बताएं। इस तरह से एक मैसेज भेजा हो सकता है मैसेज थोड़ा पुराना भी हो और लेकिन ये नीतियां बनाई गई थी तो उस पर शायद अमल किया जाए। आज भी कुछ ना कुछ देखने को मिलेगा। कलेक्टर कार्यालय से आप देखिएगा, सिवनी मध्य प्रदेश से बाईस तारीख को एक आदेश निकला था और ये मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के संबंध में जुड़ा था। तो ये बाईस तारीख का था, जिसमें कि आप देख सकते हैं कैसे क्या होना है। उक्त आदेश तत्काल से प्रभावशील होगा, सब निर्देश वगैरह दिए गए थे, कैंप वैम्प लगा करके। रामनवमी तीस को है और महावीर जयंती चार को है, इन्हीं में शायद आयोजित नहीं होंगे, अवकाश रहेगा, जिस वजह से इसमें बोल दिया गया था। तो काफी यहाँ पर छुट्टियों के बारे में भी दर्शाया गया है, तो बताने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि अभी तो प्रदर्शन चल रहा है, तो काम को लेकर के बहनें क्या जानकारी हासिल करेंगी एमपी में। सीमा चौधरी बहनें सिवनी से आती हैं और उनके अलावा कुपोषण को खत्म करेगी सरकार, ये उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले से एक मामला सामने आया है जो कि जन्म देने की तरह पालन करने वाली मां का भी महत्व। डीएम बोले मोटे अनाज में है अच्छी सेहत का राज। तो पोषण पखवाड़े के तहत कार्यक्रम थे, तो मेन मोटिव उनका वही रहा कि पोषण पखवाड़े के अंतर्गत जो है मोटे अनाज की उपयोगिता के बारे में बताना, उनका उपभोग किया जाए। ऐसे में आप देख सकते हैं ये चीजें देखने को मिली। वहीं सुधांशु भैया नमस्कार, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सुनीता देवी, उत्तर प्रदेश, जिला बरेली, ब्लॉक भदरपुरा, यहाँ से आती हैं और पूछना चाहती हैं कि मेरी समस्या यह है, मेरी शादी जो है जिला पीलीभीत में हुई है, मेरे गांव की हमारे ससुराल से 45 किलोमीटर दूरी है, मुझे आने जाने की समस्या रहती है, केंद्र चलाने में परेशानी होती है, मेरी ससुराल के पास न्याय पंचायत में जगह आंगनबाड़ी की खाली है, क्या भैया जी मेरा ट्रांसफर नहीं हो सकता? तो इस बारे में आपको अपने वहां के डीपीओ से बात करनी चाहिए। डीपीओ महोदय ही अगर हो सकेगा तो परस्पर स्थानांतरण करेंगे जब वहां से कोई यहां आने के लिए तैयार होगा, अन्यथा नहीं होगा, ये भी समझ लेना। तो यहां पर हो जाएंगे, उसके लिए आपको अपने विभाग से ही बात करनी है, अपने वहां डीपीओ से बात करनी है या सीडीपीओ से बात करिए, वही अपना करवा सकते हैं जैसे भी होगा। क्योंकि अभी लेटर आया था उसमें मैंने बताया था कि ये सब हो सकते समायोजन। अब कविता रानी है, हरिद्वार उत्तराखंड से आती हैं, उन्होंने कहा कि यहाँ पर पोषण पखवाड़े की गतिविधियां मनाई गई हैं। आइए कुछ फोटो आपको दिखाते हैं जो कि उत्तराखंड में बहनों ने मनाई है। सेंटर भी आप देख सकते हैं, दीवारों पर बहुत अच्छी अच्छी पेंटिंग सब की गई हैं, तो बच्चों के लायक आंगनबाड़ी सेंटर वहां पर देखने को मिलते हैं। और उन्होंने एक ये पोषण पखवाड़े के तहत ये अपना रंगोली समझ लीजिएगा या पोषण पखवाड़े को लेकर के जागरूकता के लिए अपना बनाया है। इनके अलावा यहाँ पर आपको बता दें, ये रानी बहन है गाजीपुर से और उन्होंने अपने वहां से एक फोटो भेजी है। और आपको बताना चाहेंगे एंटी करप्शन टीम को शिकायत करने के लिए, जैसे मान लीजिए कहीं भ्रष्टाचारी हो रही है तो शिकायत करनी है तो अपने विभाग वाले अधिकारी अगर नहीं सुनते हैं, पैसे घूस तौर पर लिए जाते हैं, तो आप इन नंबरों पर भी कॉल कर सकते हैं। ये नंबर आपको बताना चाहेंगे शिकायत करने के लिए हैं, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने के लिए, और जिसमें कि अट्ठारह डबल जीरो दो तीन तीन चौवालीस चौवालीस चार और एक नंबर है दस चौंसठ। तो दस चौंसठ वाला नंबर सबसे आसान है, दस चौंसठ पर भी शिकायत की जा सकती है। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें, ये उमेश चंद्र मौर्य भाई जी हैं और उन्होंने अपने वहां से फोटो भेजी। लालमणि बहन चंदौली से आती हैं, वहां से उनके द्वारा एक ये ऑल इंडिया को फोटो भेजी गई है। ये लालमणि बहन चंदौली से उनके द्वारा एक और ये फोटो ऑल इंडिया को भेजी गई। काफ़ी बच्चे इनके सेंटर पर आते हैं। और रजकला देवी हैं अमेठी से, वहां से उनके द्वारा एक फोटो भेजी गई है। ये राखी बहन है अमरोहा से, पोषण पखवाड़ा वहां पर मनाया गया है रैली टाइप का, तो बहनों ने अपनी फोटो भेजी है। राखी बहन अमरोहा से एक और उनके द्वारा ये फोटो ऑल इंडिया को आई है। और आगे चलते हैं और भी कुछ दिखाते हैं। ये निर्जा पटेल बहन इटावा से, इटावा से भी उनके द्वारा एक ये फोटो ऑल इंडिया को भेजी गई है। साथ ही एक और फोटो उन्होंने अपने ऑल इंडिया को भेजी है। और यहाँ पर एक और फोटो यहाँ पर ऑल इंडिया को उनकी आई है। साथ ही साथ ये ममता श्रीवास्तव बहन गोंडा से, उन्होंने देखिएगा यहाँ पर ये बनाया है जिसमें कि सभी तरह की दाल वगैरह है, तो पोषण थाली आप कह सकते हैं उन्होंने बनाई है और बहुत ही अच्छे तरीके से बनाई है। इनके अलावा मीना तिवारी बहन है औरैया से आती हैं, यहाँ पर भी कार्यक्रम मनाया गया है।
और हमारा आंगन हमारे बच्चे, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में सीडीओ सर आए थे और सदर विधायक गुड़िया कठेरिया आई थी, जिला कार्यक्रम अधिकारी, बेसिक शिक्षा अधिकारी, वह सभी लोग आए थे। रेसिपी प्रतियोगिताएं भी वहां पर कराई गई थी, तो बहुत अच्छी बात है। काफी बहनें आप देख सकते हैं वहां पर उपस्थित रही हैं, तस्वीरों में आप यहां पर नजर दौड़ा सकते हैं। मिथिलेश बहनें मुरादाबाद से आती हैं और उन्होंने अपने वहां से राशन वितरण का फोटो भेजा है। कुसुम पांडे बहन गाजीपुर से आती हैं, उन्होंने अपने वहां से फोटो भेजा है। और आज के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, अगले वीडियो में आप सब भाई बहनों को हम फिर मिलते हैं। धन्यवाद।